तो जो भी बच्चे पहली बार विजिट कर रहे हैं प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं आपके केस के अपडेट को लेकर के। इसको लेकर के बच्चों के बहुत सारे प्रश्न बन रहे थे, क्या कुछ मामला चल रहा है केस अपडेट को लेकर के। देखिए केसेस मैंने आपको पहले ही बता दिया, पीआरटी की ओर से, टीजीटी की ओर से और एनआईओएस, इन तीनों की ओर से केसेस किए गए हैं। जहाँ तक बात करेंगे पीआरटी एंड टीजीटी की, तो इनके केस सिमिलर है, दोनों ही अपने नंबर से असंतुष्ट हैं और कहीं ना कहीं इनके द्वारा ये कहा जा रहा है कि ये जो मार्क्स हैं ये गलत है। अभी आपको केस के संबंध में मैंने आपको जानकारी पहले भी प्रोवाइड करी है। केस जब भी होता है पहले फाइल किया जाता है और उसके बाद ही उसको रजिस्टर किया जाता है। इन दोनों में काफ़ी डिफरेंट होता है। केस पहले फाइल होता है, उसके बाद रजिस्टर किया जाता है। तो जहाँ तक अगर हम बात करेंगे तो जो केसेस चल रहे हैं पीआरटी के या टीजीटी के या एनआईओएस के, तो वो किस लेवल पर पहुँचे हुए हैं। तो हाल फिलहाल में अभी जो केसेस हैं वो अभी केवल फाइल किए गए, रजिस्टर नहीं किए गए। क्योंकि आप सभी को पता है कि पर हज़ारों केसेस फाइल किए जाते हैं, लेकिन सभी केसेस की सुनवाई नहीं की जाती है।
डे।
और जब केस फाइल किया जाता है उसके बाद रजिस्टर किया जाता है और उसके लिए प्रूफ लगता है। तो अभी हाल फिलहाल में जो भी केसेस चल रहे हैं, यानी कि जो पीआरटी के, टीजीटी के या जो भी एनआईओएस के जो भी कैंडिडेट के द्वारा जो भी केस करा गया है वो फाइल तो कर दिया गया है, लेकिन अभी रजिस्टर नहीं किया गया है और उम्मीद है बहुत सी इसको रजिस्टर भी कर लिया जाएगा। और जैसे रजिस्टर हो जाएगा उसके बाद ही आपको डायरी नंबर वगैरह जानकारी प्राप्त हो जाएगी, जिसके बाद आपको ये भी पता चल जाएगा कि केस के डिटेल्स क्या हैं और किस आधार पर ये केस लड़ा जा रहा है। साथ ही ये भी पता चल जाएगा आपको कि टोटल कितने पिटिशनर हैं, यानी कि अगर हम पीआरटी या टीजीटी या एनआईओएस के कैंडिडेट ले रहे हैं तो जैसे हमको पता चलता है, यानी कि जैसे ही रजिस्टर हो जाता है केस, उसके बाद आपको डायरी नंबर पता चलेगा और वहीं से आपको पता चलेगा टोटल कितने पिटिशनर हैं, यानी कितने लोग उसमें भाग ले रहे हैं, ठीक है। और साथ में जहाँ तक रही बात इंटरव्यू के मार्क्स को लेकर के, तो यही दोनों मुद्दा है इंटरव्यू के मार्क्स को लेकर के पीआरटी के लिए भी और जो हमारे टीजीटी के कैंडिडेट वो भी उनके लिए भी, ठीक है। और दोनों कहीं ना कहीं अपने इंटरव्यू के मार्क्स को लेकर के ही असंतुष्टि दिखाए हुए हैं। उदाहरण के तौर पर अगर आप समझने का प्रयास करेंगे तो मान लीजिए कोई कैंडिडेट है जो कि पीआरटी का है और उसके 150 नंबर बने हैं या फिर 160 से भी ज़्यादा नंबर बन गए हैं और वो डिजर्विंग कैंडिडेट था और उसके इंटरव्यू बहुत अच्छे गए थे, लेकिन उसका सिलेक्शन अगर उसका नहीं किया गया है तो अब भी आपको ये समझना होगा कि मान लीजिए वो कैटे-, वो जनरल कैटेगरी का एसटी कैटेगरी का, अगर हम एसटी कैटेगरी का ही वो बच्चा ले लेते हैं जिसके नंबर 150 और एसटी कैटेगरी में बहुत सारे बच्चे ऐसे मैंने देखे हैं जिनके 150 या 150 के प्लस नंबर बने हुए हैं, ठीक है। तो मान लीजिए कि ये कोई कैंडिडेट है जिसको इसके 150 नंबर बन गए या 150 से ज़्यादा, तो उसको सिलेक्शन के लिए मात्र 30 नंबर चाहिए होंगे, ठीक है। अगर 30 नंबर के आसपास भी उसको नंबर मिल जाते हैं तो 100% का सिलेक्शन हो जाता है। लेकिन अगर केस फाइल होता है तो आपके पास क्या प्रूफ रहेगा कि आपने इंटरव्यू में अच्छा परफॉर्मेंस किया है, ठीक है। तो ये चीज़ कहीं ना कहीं इंटरव्यू में एक बहुत ही कह सकते हो कि माइनस पॉइंट हो सकती है बच्चे के लिए, क्योंकि इंटरव्यू के दौरान कहीं पर भी आप ये प्रूफ नहीं कर सकते हैं कि आपने इंटरव्यू में कैसा प्रो-, वो उस समय वहाँ पर कैसा परफॉर्म किया है, ठीक है। तो इंटरव्यू का ये जो तरीका है कहीं ना कहीं गलत है और इंटरव्यू कराने का उद्देश्य सिर्फ इतना होता है कि बच्चे के अंदर से जो भी स्किल्स हैं या फिर जो भी चीज़ें हैं उसको निकाल सके। केवल ये देखना होता है कि बच्चे ने केवल रट करके एग्ज़ाम तो नहीं दिया है और बाकी जो भी उसके अंतर्गत स्किल्स हैं, बोलने का तरीका प्लस ड्रेसिंग सेंस एंड बात करने का तरीका, ये सारे स्किल्स देखने होते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं इसका गलत उपयोग तो ज़रूर किया गया है और ये हंड्रेड परसेंट श्योर है कि कहीं ना कहीं ये इसमें आ, कुछ कैंडिडेट तो ऐसे ज़रूर थे जिनको गलत तरीके से इसमें एंट्री दी गई है, ठीक है। तो ये तो बच्चे समझ रहे हैं और जो भी बच्चे समझ रहे हैं उसका वो इसका सपोर्ट भी कर रहे हैं। तो मैं देखिए ये नहीं कह रहा हूँ कि सारे के सारे जितने भी पद हैं उन पे कहीं ना कहीं गलत हुआ है और मैं ये भी नहीं कह रहा हूँ कि अगर पीआरटी में टोटल आपके छः हज़ार चार सौ पद हैं तो सारे के सारे, ठीक है। कहीं ना कहीं उसमें सौ, दो सौ या तीन सौ पद तो ऐसे ज़रूर हैं जिसमें कहीं ना कहीं गलत तरीके से बच्चे को एंट्री दिलाई गई है, ठीक है। और जिसकी वजह से जो बहुत सारे कैंडिडेट हैं जो कि डिजर्विंग थे, जिनके डेढ़ सौ नंबर या उसके ऊपर बने हुए थे, उनका कहीं ना कहीं रह गया कुछ मार्क्स की वजह से और प्लस इंटरव्यू के मार्क्स भी नहीं बताए गए। सेम यही जो है हमारे टीजीटी कैंडिडेट के साथ में भी हुआ है, इंटरव्यू के मार्क्स वगैरह नहीं बताए गए और वही वो भी अपने इंटरव्यू के नंबर को लेकर के ही असंतुष्टि दिखा रहे हैं। और शेष आप सभी भी जान रहे हैं कहीं ना कहीं इसमें कुछ न कुछ तो है। और जहाँ तक मेरा मानना है इंटरव्यू को कहीं ना कहीं इसको समाप्त कर देना चाहिए, जिस तरीके से बाकी अन्य विभागों में भी आपने देखा है, जैसे कि डी ट्रिपल एस बी आपका हो गया, सबसे बहुत अच्छा उदाहरण है यहाँ पर। और डी ट्रिपल एस में किसी भी तरीके से कोई भी इंटरव्यू नहीं कंडक्ट कराया जाता है, आप रिटर्न क्लियर करते हैं तो आप डायरेक्ट हो जाता है। देखिए इंटरव्यू ज़रूरी होता है कहीं ना कहीं, लेकिन इंटरव्यू का अगर गलत उपयोग हो रहा है तो बिल्कुल स्पष्ट रूप से इंटरव्यू को हटा देना चाहिए, ठीक है। अगर कोई बच्चा है जो कि कम से कम साल दो साल से तैयारी कर रहा है तो उसने रिटर्न की पहले तैयारी करी होगी, फिर उसके बाद उसने इंटरव्यू की कम से कम साल दो साल से तैयारी ज़रूर की होगी। क्योंकि कोई बच्चा अगर रिटर्न में अगर डेढ़ सौ प्लस नंबर ला रहा है तो जाहिर सी बात है कि वो अपने इंटरव्यू में अपने आप को पास कराने के लिए अपना पूरा मेहनत लगा देगा, है ना। और इंटरव्यू में पूरी तरीके से चाहे डेमो हो या बोर्ड टीचिंग हो, सब कुछ कराया जाएगा। बाकी किस तरीके से इंटरव्यू लिया गया है वो तो आपको भी पता है और हमें भी पता है कि सारे बच्चों से डेमो नहीं कराया गया है, सारे बच्चों से बोर्ड टीचिंग नहीं कराया गया, तो आप नंबर किस आधार पर दे रहे हो वहाँ पे, है ना। और प्लस ऐसा नहीं कि सारे के सारे बच्चे गलत तरीके से गए हुए हैं, बहुत सारे कैंडिडेट है जेन्युइन है। मैं तो ये कह रहा हूँ कि छः हज़ार अस्सी बच्चे सेलेक्टेड हैं, छः हज़ार अस्सी में से करीब करीब छः हज़ार बच्चे के अगर हम ले लेते हैं तो छः हज़ार बच्चे बहुत जेन्युइन है, लेकिन कहीं ना कहीं उसमें अस्सी से सौ बच्चे तो ऐसे ज़रूर रहे हैं जो कि गलत तरीके से एंट्री पाए हुए हैं, ठीक है। बाकी जो भी केसेस के जो भी रिजल्ट होंगे, जो भी इसके रिगार्डिंग जो भी अपडेट होगा और जो भी डायरी नंबर के माध्यम से जो भी जानकारी प्राप्त होगी आपको हमारे चैनल पर ज़रूर देखने को मिलेगी। तो जो भी आ, हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जो कर दीजिएगा और बेल आइकन ऑन जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो जो भी हमारे टीजीटी के कैंडिडेट के जो भी प्रश्न हैं या पीआरटी के हैं या फिर हमारे एन के जो भी कैंडिडेट हैं उनके जो भी प्रश्न हैं प्लीज़ कमेंट में जरूर डाल दीजिएगा, आपके प्रश्न को इंक्लूड किया जाएगा। थोड़ी सी व्यस्तता है, हो सकता है कि कल या परसों में आपको उत्तर न मिले, लेकिन आपके जो भी प्रश्न होंगे उनके उत्तर को देने का प्रयास किया जाएगा। इसके अतिरिक्त अगर आपकी कोई राय है इस विषय पे तो आप अपनी राय भी कमेंट में मेंशन कर सकते हैं। देखिए सबकी राय अलग-अलग है, जो भी बच्चे सेलेक्टेड है या फिर जो बच्चे हमारे हैं उनका कहीं ना कहीं कुछ बच्चों का ये भी मानना है कि बिल्कुल सब कुछ सही तरीके से हुआ, लेकिन कहीं ना कहीं इसमें है, है ना, ये बिल्कुल स्पष्ट और क्लियर और साफ रूप से दिखाई दे रहा है। तो आपके मन में जो भी है वो बता सकते हैं। फिलहाल मिलते हैं वीडियो में। Thank you so much, धन्यवाद।